दोस्तों, यह श्रुतलेख आशुलिपि के शब्द चिन्हों पर आधारित है। आपको यह सलाह दी जाती है कि इसका नियमित रूप से अभ्यास करें ताकि आप अपने शब्द चिन्हों को याद रख सकें और आसानी से उनका अभ्यास कर सकें। इस शब्दों के डिक्टेशन को कम से कम दिन में दो बार अवश्य लिखें ताकि आपके शब्द चिन्हों पर आपकी पकड़ मजबूत हो जाए। यह डिक्टेशन मेरे द्वारा रिकॉर्ड किया गया है, जो कि 80 शब्द प्रति मिनट से रिकॉर्ड किया गया है। और अब डिक्टेशन स्टार्ट होगा फाइव सेकेंड बाद। स्टार्ट। कितनी बार कहा है कि ऐसा नहीं हो सकता कि हम सब लोग गंदगी समाप्त करने के लिए कुछ न करें। मैं चाहता हूँ कि उचित समय पर हमें अपनी जिम्मेदारी को निभाना चाहिए। हमारे देश में बढ़ती हुई बीमारियाँ चिंता का विषय हैं। मैं पूछता हूँ कि साफ सफाई करने वालों से घृणा कैसी? आखिरी संविधान में भी छुआछूत को समाप्त कर दिया गया है। अतः हमें किसी जाति, धर्म या समुदाय से घृणा किए बिना जल्दी से जल्दी अपने चारों ओर की साफ सफाई पर ध्यान देना चाहिए। पैरा, मैं समझता हूँ कि देश में आज भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो सोचते हैं कि देश और समाज को उन्नति करने के लिए हमें अपने कर्तव्यों का पालन करना चाहिए। उनका यह दृष्टिकोण एक तरह से बिल्कुल ठीक है। हर काम तुरंत ही करना चाहिए। अंतिम अवसर का इंतजार करना समझदारी नहीं है। बहुत ही संदेहास्पद परिस्थिति में ऐसा किया जा सकता है, लेकिन अगर हम छोटी छोटी बात पर आपत्ति करते हैं तो हम सफलता प्राप्त नहीं कर सकते। पैरा, जनप्रतिनिधियों को यह पता करना चाहिए कि प्रत्येक वर्ष किसानों को खेती पर कितना खर्च करना होता है और उन्हें फसल का क्या मूल्य दिया जाता है। आज हम देखते हैं कि हमारे देश के किसानों के अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए पर्याप्त निधि नहीं है। मैं सरकार का आभारी हूँ कि उसने किसानों को कुछ राहत दी है, परंतु इस समय आवश्यकता इस बात की है कि किसानों को समय समय पर बुनियादी चीज़ें जैसे खाद, बीज, बैल, बिजली, ट्रैक्टर, कर्ज आदि मिले, इस बात का इंतज़ाम करना चाहिए। पैरा, किसान बहुत ही सावधानी पूर्वक खेती करता है, किंतु कई बार प्राकृतिक समस्याएँ जैसे बाढ़, सूखा, अकाल और ओलावृष्टि से उसका बहुत नुकसान हो जाता है। ऐसी स्थिति में किसानों को कोई सहायता मिलनी चाहिए। मेरे कहने का मतलब यह है कि किसानों को आर्थिक मदद प्रदान की जानी चाहिए ताकि किसान ज़्यादा से ज़्यादा अनाज पैदा कर सके। एक महत्वपूर्ण बात यह है कि आज़ादी के बाद इस देश में खेती के बजाय उद्योग धंधों पर ध्यान दिया गया है, जिसका परिणाम यह हुआ है कि हमारी अर्थव्यवस्था जो कि कृषि पर आधारित थी, लड़खड़ा गई। इसलिए खेती पर ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि भारतवर्ष कृषि प्रधान देश है। पैरा, सदन के मेंबरों को इस विषय पर गंभीरतापूर्वक विचार करना चाहिए। आज किसानों की स्थिति अच्छी नहीं है और उनको नज़रअंदाज करने का दुष्परिणाम बड़ा ही भयंकर हो सकता है। इसलिए हमें अपनी अंतर्राष्ट्रीय स्थिति को काबू में रखने के साथ साथ अपने देश की आंतरिक स्थितियों पर भी ध्यान देना चाहिए। पैरा, कई बार हिंदू मुस्लिमों के बीच झगड़े होते हैं। कई बार ऐसे दंगे खतरनाक स्थिति पैदा कर देते हैं, जिससे आम जनता को बहुत ही कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। विभिन्न माध्यमों के द्वारा ऐसे दंगों पर रोक लगाई जानी चाहिए। इस संबंध में किसी प्रकार की लापरवाही देश की सुरक्षा के लिए घातक सिद्ध होगी।